पहली चीज़ कि लॉकडाउन 31 मई तक जारी रहेगा ऐसा केंदर सरकार का आदेश है लेकिन इस लॉकडाउन में कई सारी धील दी जाएंगी पहले मैं आपको यह बता दूं कि क्या-क्या एलाउन नहीं होगा दिल्ली के अंदर मेट्रो नहीं चलेगी सारे स्कूल, कॉलेज, कोचिंग इंस्टिटूट, ट्रेनिंग इंस्टिटूट सब बंद रहेंगे सारे होटल बंद रहेंगे सारे सिनेमा हॉल, शॉपिंग मॉल, जिमनेजियम, स्विमिंग पूल, एंटर्टेन्मेंट पार्क, थियेटर, बार, ऑडिटोरियम्स, असेंब्ली हॉल्स यह सब बंद रहेंगे सोशल, पॉलिटिकल, स्पोर्ट, एंटर्टेन्मेंट, एकेडमिक, कल्चिरल, रिलिजिस या किसी भी तरह की बड़ी गैदरिंग्स यह नहीं हो पाएंगे यह लाउड नहीं होंगे कोई भी धार्मिक स्थान या रिलिजिस प्लेस या प्लेसस ऑफ वर्शिप बंद रहेंगे कोई भी रिलिजिस गैदरिंग एलाउड नहीं होगी बारबर, स्पा और सलून यह अभी फिलहाल बंद रहेंगे शाम को साथ बजे से सुबह साथ बजे तक घर से निकलना अलाउड नहीं होगा केवल एसेंशल सर्विसेज के लिए अलाउड होगा 65 साल से उपर की उम्र के लोग, 10 साल से छोटे बच्चे, प्रेगनेंट महिलाएं और जिन लोगों को दूसरी बिमारियां हैं जैसे डाइबिटीज, दिल की बिमारी ऐसे लोग का घर से निकलना वर्जित होगा क्योंकि इन लोगों के लिए कोरोना जान लेवा साबित होता है रेस्टरांज को खुलना एलाव होगा, लेकिन वहां बैठके खाना एलावड नहीं होगा केवल रेस्टरांज में होम डिलिवरी एलाव होगी स्पोर्स कॉम्पलेक्स और स्टेडियम ये खोल दिये जाएंगे लेकिन यहां किसी भी मैच के दोरान दर्शक एलावड नहीं होगे ट्रांस्पोर्टेशन को खोला जा रहा है तो आटो रिक्षा, ए रिक्षा, साइकल रिक्षा इस ये एलावड होंगे लेकिन केवल एक पैसेंजर टैक्सी, कैब्स ये एलावड होंगे लेकिन केवल दो पैसेंजर ग्रामीन सेवा, फटफट सेवा, इको फ्रेंडली सेवा ये एलावड होंगे लेकिन केवल दो पैसेंजर मैक्सी कैब में केवल पैसेंजर और आर टीवी में ग्यारा पैसेंजर लेकिन हर सवारी उतरने के बाद ड्राइवर के जिम्मेदारी होगी कि वो सवारी वाले एरिया को डिसिन्फेक्ट करेगा ताकि जो अगली सवारी बैठती है उसको भी खत्रा ना हो और ड्राइवर को भी खत्रा ना हो कार पूलिंग या कार शेरिंग एलाउड नहीं होगी एग्रिगेटर्स वालों को दिली में बसें चलना चालू हो जाएगा, एक बस में 20 से ज़्यादा पैसेंजर्स अलाओड नहीं होगे, बस में चड़ने के पहले हर पैसेंजर की स्क्रीनिंग की जाएगी और हर बस्टॉप के उपर ट्रांस्पोर्ट डिपार्टमेंट की जिम्मेदारी होगी की सोशल डिस्टेंसिंग मिंटेन करें बसों के अंदर भी और हर बस्टॉप के उपर भी वेहिकल्स और इंडिविजुल्स का मुव्मेंट एलाओड होगा पूरे दिल्ली में फोर विलर्स के अंदर दो पैसंजर से ज़्यादा एलाओड नी होगे और टू विलर्स के उपर पीछे बैठके सवारी एलाओड नी होगे पीछे पिलियन राइडर एलाओड नी होगा सभी सरकारी और सभी प्राइवेट दफ्तर खुल जाएंगे अपनी पूरी स्टाफ के साथ लेकिन कोशिश ज़्यादा से ज़्यादा प्राइवेट आफिस वाले ये करें कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग घर में जितने काम कर सकते हैं वर्क फ्रॉम होम रहे सभी मार्केट्स खुल जाएंगे लेकिन जो मार्केट्स और मार्केट कॉम्प्लेक्स हैं वहाँ पर दुकाने और इवन के हिसाब से काम करेंगी आधी दुकाने एक दिन खुलेंगी आधी दुकाने दूसरे दिन खुलेंगी लेकिन जो एसेंशल आइटम्स की दुकाने हो और social distancing maintain करने के जिम्मधारी दुकानदार की होगी अगर किसी दुकान के उपर social distancing maintain नहीं हो रही तो दुकान बंद कर दी जाएगी जितने industry है सारी industry खोली जाएगी लेकिन इनके timings को थोड़ा सा stagger कर दिया गया है भीड को रोकने के लिए construction activities शुरू की जा रही है लेकिन construction activities में केवल दिल्ली में रहने वाले जो वरकर्स हैं वही allowed होंगे अभी trans border workers अभी लाना बाहर से workers को अभी लाकर वो allowed नहीं होगा शादी के लिए केवल 50 guests allowed होंगे और उसमें social distancing maintain की जाएगी funeral के लिए केवल 20 लोग allowed होंगे और उसमें social distancing maintain की जाएगी containment zones के अंदर किसी भी किस्म की कोई activity allowed नहीं होगी essential services को छोड़के interstate पिछले कुछ दिनों में देखा गया कि border के उपर nurses को doctors को रोग दिया गया केंदर सरकार ने भी यादेश दियें कि border के उपर doctors को medical professionals को nurses को paramedical staff को sanitation पे काम करने वालों को ambulance को इनको बिना रोग टोक के allowed किया जाएगा और border के उपर interstate moment के लिए goods और cargo के trucks जो हैं चाहे वो खाली truck हों चाहे समान से भरे हुए हों उनको सबको allow किया जाएगा और सबसे ज़रूरी है कि masks पहन के निकलना अनिवार्य है सबको mask पहने रहना ज़रूरी है और social distancing हर जगे maintain करना ज़रूरी है और बार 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 जितनी बार हो से के आप अपने हाथ अच्छे से sanitizer से साबुन से धोते रहे अपना खयाल रखिए अपने परिवार का खयाल रखिए बड़ा कठिन समय है लेकिन मुझे पूरी उमीद है जिस तरह से आपने पिछले दो महीने में तपस्या किये आपकी तपस्या ये बेकार नहीं जाएगी और हम सब लोग मिलके करोना से जीत पाने में काम्याब होंगे नमस्कार